नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel पर। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसे औषधि पौधे के बारे में जो कि आप लोग घास फूस समझ लेते हैं, लेकिन ये घास फूस नहीं है। इसका अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपकी अनेक बीमारियों को ये जड़ से ख़त्म करता है। तो देखिएगा, पहचानिएगा इस औषधि को। इसका नाम है दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं इसका नाम है चौपतिया, क्योंकि इसमें चार पत्तियां होती हैं। इसको सुनिश्नक या चौपतिया कहा जाता है और ये आपकी अनेक बीमारियों को दूर करता है। चलिए हम बता देते हैं कि आप इसका प्रयोग कैसे करेंगे। तो अगर आपको पेट में जलन हो रही है तो पेट की जलन को दूर करने के लिए आप चौपतिया ले लें, कुछ धनिया के फल ले लें। चौपतिया की ताज़ी पत्तियां और थोड़ी धनिया के फल, उसको आप पीस करके और पेय बना लें। उसमें थोड़ी सी आप मिश्री मिला लें और फिर मिश्री मिला करके और आप पी जाएं। तो पीने से पेट में जो जलन होती है वो जलन खत्म होगी, पेट में जो आपको अजीब अजीब लगता है वो ख़त्म हो जाएगा। इतनी मात्रा में आपको लेना है जो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ दोस्तों। <clears throat> साथ ही साथ अगर आपको बाथरूम में जलन हो रही है तो बाथरूम की जलन को ये दूर करता है, और अगर बाथरूम में आपको दर्द होता है तो भी ये ठीक कर देता है। तो पेशाब की जलन, पेशाब में दर्द और पेट में जो जलन होती है उसके लिए आप इस चौपतिया का प्रयोग कर सकते हैं। जिनकी मुँह में कोई समस्या है तो मुँह की समस्या को दूर करने के लिए आप इस चौपतिया के पौधे का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मुँह की अगर समस्या है तब आप इस औषधि को लेकर के और पीस करके आप जो इसका रस निकाल लें, रस से कुल्ला करें। अगर आप रस नहीं निकालते हैं, ताज़ी पत्तियां मिलती हैं, तब ताज़ी पत्तियों को तोड़ करके और मुख में चबाएं इस तरीक़ा से, जिस तरीक़ा से पान चबाते हैं तो मुँह में डाल के चबाते हैं। तो मुँह के चबाने से मुँह में जो छाला होता है, मुँह में जो इन्फेक्शन होता है, मुँह में जो गर्मी के कारण लाल लाल दाने उत्पन्न हो जाते हैं, उससे निजात दिला देगा। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी औषधि है चौपतिया, आप इसका इस्तेमाल करें और लाभ उठाएं। ये शरीर में गर्मी को शांत करता है और आपको तरोताज़गी देता है। तो ये आपके आसपास मिल जाएगा, जहाँ पर पानी का भरा होगा, जल भरा होगा, वहाँ पर ये आसानी से मिलता है। और इसका साग भी बना करके खाया जाता है। कहीं कहीं इस चौपतिया के कोमल पत्तों का साग बना करके खाते हैं, जो बहुत ही अच्छा रहता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।